इतिहास का अंसूना सच तैमूर लंग बहुत ही निर्धन लणका था वो किसी धन्वान विक्ती की भेण बकरिया चराया करता था तथा सुवा साम किसी लोहार के अहरण पर घन मारने का काम करता था परिवार में केवल उसकी एक मा थी एक दिन दो पहर के समय जंगल में पेड की छों में बैठ कर वह भोजन कर रहा था तब उसे परमात्मा की रूप में कवीर साहब जी राह चलते दिखाई दिये तैमूर लंग ने साधू जानकर उनसे भोजन पाने का आग्रह किया तो महात्मा रूप में कवीर साहब जी ने कहा कि बच्चा भोग तो लगी है भोजन हम अवश्य करेंगे तैमूर लंग ने कहा महात्मा जी अभी तो भोजन कर लिया है थोड़ी देर पहले आ जाते तो आपको भी भोजन मिल जाता परन्तु कोई बात नहीं मेरा घर यहां से बस थोड़ी ही दूर पर है मैं घर जाकर अपनी मा से भोजन बनवा कर लाता हूँ तब तक आप मेरी बगरियों का ध्यान रखना कहीं खो गई तो मालिक मुझे डंड देगा कवीर सहाब जी ने कहा कि ठेक है बच्चे मैं तेरी बकरियों का ध्यान रखूँगा तैमूर लंग घर जाकर मा से भोजन बनवाया तथा मा के साथ भोजन लेकर आया तथा कवीर सहाब जी को परोसा गया जब तक कवीर सहाब जी भोजन कर रहे थे तैमूर लंग की मा ने प्रातना की कि महराजी हम बहुत निर्धन हैं कभी तो खाने को अन्न भी नहीं रहता ऐसा उसने बार बार कहा जब कवीर परमेश्वर जी भोजन करकर उठे तो पास में बकरियों की बानने की सांकल बेल पड़ी थी उसे ही उठाकर तैमूर लंग की पीट पर उन्होंने साथ बार मारी फिर लात और मुक्के भी मारे फिर कहा कि जा मैंने तेरे बेटे को साथ पीड़ी का राज दे दि सोचा कि इस महात्मा के पास खाने के लिए रोटी तक नहीं है तो साथ पीड़ी का राज यह कहां से देगा इतना सोच ही रही थे कि कभीर परमेश्वर अंतर ध्यान हो गए तो तैमूर लंग और उसकी माने सोचा कि जरूर यह कोई सिद्ध उक्त महात्मा थे हमने इनके ब तू हथोड़ा मारता है वह जगा तू अपने सेट से मांग ले तैमूर लंग ने कहा कि वह मुझे कैसे देगा मेरे पास उसको देने के लिए पैसे नहीं है परमेश्वर कवीर साहब जी ने कहा कि तू केवल उससे बात तो कर बाकी का काम मेरा है तैमूर लंग सोबा उठक कर अपनी मां से बताया कि मा मेरे सपने में आज वही महत्मा जी आयो एक है तो उसकी मा ने भी कहा कि बेटा उन्होंने दर्संतो मुझे भी दिये लेकिन वह बोल क्या रही थे यह मुझे याद नहीं तैमूर लंग ने कहा कि मा मुझे सब याद है सारे बात बताई सब arriv कि भाई यह जमीन मुझे बेचनी है लेकिन तेरे पास पैसे नहीं है तु मुझे कहा से देगा इसके पैसे तैमूर लंग ने कहा सेट जी आपका पूरा पैसा दे दूंगा ता मैने में आपके पैसे लोटा दूंगा लोहार सेट को पैसे की सक्त जरूरत थी इसलिए अहरण वाले उस जमीन को तैमूर लंग को दे दी परमेश्वर कबीर सहाब जी ने तैमूर लंग को बताते रहे कि जमीन के चारों तरब दीवार बनाकर इसके नीचे जो धन गड़ा हुआ है वह धीरे धीरे निकाल ले और अपना काम चला ले तैमूर लंग ने वैसा ही किया उस कुछ-कुछ घोडे खरीदे और बेशने खरीदने का पैपार करने लगा लोग सोच रहे थे कि तैमूर लंग का तो धंदे ने हाँ पकड़ लिया यह तो निहाल हो गया लेकिन वह तो कबीर परमेश्वर की क्रिपा से धनवान हो रहा था एक दिन तैमूर लंग जंगल में जा रहा था कुछ दूरी पर उस गाउं की एक लड़की कुछ काम कर रही थी उधर से किसी राजा के सैनिक आये और लड़की को उठा कर ले जाने लगे तो उस बहन ने अवाज लगाई रे भाई तैमूर लंग मुझे बचा ले रे भाई तैमूर लंग मुझे बचा ले त लेकिन तैमूर लंग अकेला था सैनिक तीन चार की संख्या में थे तैमूर लंग को अधमरा करके पटक कर सैनिक लड़की को उठाकर लेके चले गए जब उसे होस आया तो उसने सोचा किस राजा को सबक सिखाना ही है उसने अपने जैसे ही कुछ गाउं के युवा लड़कों को इकठा करक उनको लड़ना सिखाया और बदलने मों उसको पैसे देने लगा जिससे और युवा लड़के आकर उसका साथ देने लगे उनको लड़ना सिखाया हत्यार बनाना सिखाया ऐसे करते करते उसने अपने लिए एक बहुत बड़ी फोज बना ली समय देखकर राजा का मुख्य सेनापती ने देखा कि उसके सामने लाखों की तादाद में सेना खड़ी है। सेनापती ने राजा से कहा कि महराज हमें आत्म समर्पण करने में ही भलाई है। राजा ने तैमूर लंग के सामने आत्म समर्पण कर दिया। तैमूर लंग उसे मारने गया तो उसे कभीर परमेश्वर की बात याद आ गई कि जीव हिंसा नहीं करना है इसलिए राजा की जान उसने बख्स दी और कहा कि यह राजी छोड़कर वह चला जाए उसने ऐसा ही किया कुछ समय बाद दूसरे राजा के राजी में जाकर उसे भी जीत लिया ऐसा करते हुए तैमूर लंग ने इरान इराग को जीतिते हुए मद्ध एश्या से लेकर पस्चिम एश्या तक अपना समराजी स्थापित किया उसने भारत को भी जीता और दिल्ली को अपनी राजधानी बनाई समय उपरान उसका तीसरा पोता बाबर को समराज दे कर वह चला गया इदियास गवा है कि तैमूर लंग से लेकर औरंग जेब तक तैमूर लंग की साथ पिढ़ी ने दिल्ली पर राज़ की और उसके बाद समय के साथ समराज छोटे छोटे टुकडों में बटे गया कबीर सहाब जी ने निर्धन तैमूर लंग की एक रोटी खाकर उसे साथ पिढ़ी का राज बक्सीज दिया इसलिए कबीर परमात्मा ने अपने वाणी में कहा है कि रोटी तीमर लंग को दीनी ताते साथ बा साही लीनी तैमूर लंग को साथ पिढ़ी का राज देने वाले वो आविनाशी परमात्मा कबीर साहवी है अपनात्मा तैमूर लंग से लेकर औरंग जेब तक साथ पीढ़ी यानि साथ पीढ़ी ने राज किया औरंग जेब के बाद दिल्ली का तो राज था वो छोटे छोटे टुकुडों में बटी गया था परमात्मा ने एक रोटी खा के तैमूर लंग को साथ पीढ़ी का राज बे दिया अब यू तैमूर लंग बगवाद्या मपढ़ गया बगवान बूल गया गणिया माया होगी थी फिर परमात्मा मिले इसको एक दिन सिकार में गया हुआ था ये और इसको एक समतकार किया इसके साथ और इससे पूछा के तू दो कोड़ी का आदमी अराज भूल गया भगवान को उसके बाद तैमूर लंग परमात्मा सिब अक्समा यातना की नए सिरे से उपदेश लिया फिर अपनी भगतिया गीकारी बना अब कहते हैं जिब देखो परमेश्वर कबीर देव जी ने एक रोटी रोटी तैमूर लंग कुंदी नी ताते साथ बाद साहिली नी एक रोटी खाकर साथ बिड़ी का राज दे दिया और श्रीकर्शन जी ने एक मुठी चावल खाकर के विल एक मकान बनाया था सुदामा जी का अपना अत्माओ गीता जी अज्धाय नमबर दो के सलोक नमबर चालिस में कहा के अरजुन जिस समें तुझे पूर्ण परमात्मा समर्थ बगवान की जानकारी हो जागी उससे प्रिचित हो जाएगा उस समें तेरी आस्था इस पर कार रह जाएगी जैसे बहुत बड़े जलास्या की प्राप्टी के उपरांट छोटे जलास्या में जैसी सरधा पराणी झाल झाल झाल